हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए आज बनाते हैं बिल्कुल नए तरह का आलू का पराठा। इसे हम बहुत हेल्दी भी बनाएंगे, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें आटा गूंथना है। आपको जितने पराठे बनाने हैं आप उस हिसाब से आटा ले सकते हैं। मैंने दो कप लिया है, तो इसमें मैं थोड़ा सा अजवाइन भी डालूंगी। तो अजवाइन को थोड़ा सा क्रश करके डाल देंगे। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। उसके बाद इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। पहले हाथों से सारी चीज़ें मिला देंगे, तो उसके बाद पानी डालते हुए इसे गूंथ लेंगे। सिंपल आलू के पराठे तो हम लोग बनाते हैं, लेकिन मैं इसे बहुत हेल्दी बनाऊंगी। तो मैंने ये आटा गूंथ लिया है, अब इसे साइड रख देंगे। तो अब आलू तैयार करेंगे। ये मैंने उबले हुए आलू लिए हैं। मैं चार पांच आलूओं को छिल के मैश कर लूँगी। तो इसे मैं इस बाउल में डाल दूँगी। उसके बाद अच्छे से मैश कर लेंगे आलूओं को। अगर आपके पास मैशर है तो आप उससे मैश कर सकते हैं, नहीं तो हाथों से अच्छे से आप मिला सकते हैं। तो मैं इस तरीके से इनको मैश कर लूँगी और उसके बाद हम इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। तो अच्छे से मैंने मैश कर लिया है। अब इसमें मैं ये उबले हुए अंकुरित हरे वाले मूंग डालूंगी। ये बहुत हेल्दी होते हैं। और उसके बाद इसमें प्याज डालेंगे, हरी मिर्च और हरा धनिया भी डाल देंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसमें थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर भी डाल देंगे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है पराठे में। अब इसमें थोड़ा काला नमक डाल देंगे और उसके बाद नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से। उसके बाद सारी स्टफिंग को हाथों से मिला देंगे। ये पराठा बहुत ही हेल्दी होता है क्योंकि इसमें मैंने अंकुरित वाले मूंग भी डाले हुए हैं। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाइए। अब हम आटा लेके एक रोटी बेल देंगे। रोटी को लंबे शेप में बेलना है क्योंकि हम थोड़ा अलग तरीके से बना रहे हैं पराठा, ये इस तरीके से। तो अब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। उससे पहले इस तरीके से बीच से ऐसे ऐसे कवर कर देंगे, तीन पार्ट करेंगे। इस तरीके से आलू का पराठा बनाने से जो मसाला है वो अच्छे से अंदर चला जाता है और पराठा बहुत टेस्टी बनता है। तीन पार्ट में हम आलू का मसाला लेंगे और तीनों में रख देंगे इस तरीके से। उसके बाद ऊपर से हम कवर कर देंगे इस तरीके से। एक के ऊपर एक रख के हम एक लोई सी बना देंगे और पराठे को बेल लेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगा के बेल लेंगे पराठे को।
पराठे को मोटा ही रखना है क्योंकि अंदर हमने मसाला भरा हुआ है। तो अब पराठे को हम सेक लेंगे। सेकने के लिए मैंने तवे को गर्म कर लिया है। तो तवे में पराठे को डालेंगे और पकने देंगे। उसके बाद पलट लेंगे। अब ऊपर से हम इसमें घी लगाएंगे। आप चाहो तो तेल भी लगा सकते हैं। उसके बाद हम दोबारा से पलट देंगे और इस तरफ भी हम घी लगाएंगे। ये पराठा बनाना बहुत ही आसान है, आप इसे कभी भी बना सकते हैं। अब इसी तरीके से मैं सारे पराठे को सेक लूँगी। अगर आपको मेरी ये पराठे की रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।